नमस्कार चलिए जानिए मध्यप्रदीश में मौसम का हाथ आसपास के इलाकों में बारिश होनी और ओली गिरने से मौसम के तेवर अब नरम पड़ गए है दिन का तापमान कम होने से गर्मी से भी राहत मिली है मौसम वैग्यानिकों का कहना है कि दो या फिर तीन दिन बाद फिर मौसम बदल सकता है इसकी वजह यह है कि तो अलग-अलग देशाओं की हवाएं आपस में मिल रही है मौसम केंद्र भोपाल के रिपोर्टर के दुआरे ये बताया गया है कि इन संभागों में सौमवार सुभा या फिर देश शाम से मौसम बदलने के संभावना है और इसकी वजह यह है कि वेस्टर डिस्टरवेंस कमजोर है जिससे पूर्वी हवा स्ट्रॉंग होगी ओडिशा तट के पास बना प्रती चक्रवात अगले दो दिन में और दो से तीन दिन में स्ट्रॉंग होगा और इसके कार अर्डक्षिन पश्चिमी हवा और पूर्वी हवा रविवार श्राम मध्रदेश के पास आसपास में टकराएगी और इसी वज़ा से भोपाल सहित प्रदेश के चह संभागों में कही कही तेज बारिश होने और कही कही ओले गरने और कही कही बहुत तेज हवा चलने के संभाबना भी जताई गई है भोपाल में बादल चानी के कार अर्ड मौसनम के तेवर दूसरे दिन ही नरम हो गए वह शुकरवार को दिन का तापमान 27 जिग्री रहा गुरुवार के मुकाबले 7 जिग्री की गिरावट हुई है रात का तापमान 14.04 जिग्री दर्श किया गया बीते 14 घंटे में इसमें 2 जिग्री की गमी आई है तीन घंटे तक बिलकुल नमी बढ़ सका तापमान शुक्रवार सुबह से दुपहर तक तेज हवा चलने और घने बादल चाने के कारण तापमान तीन घंटे तक बिलकुल नहीं बढ़ सका और सुबह साधी ग्यारा बजे पारा 24.04 डिगरी सेलसियस पर था और दोपहर धाई बजे तक यह 24.04 डिगरी सेलसियस पर ही बना रहा और उसके बाग हलकी दूप निकलने के कारण अगले एक घंटे में तापमान में 2.06 डिगरी की बढ़ोतरी की गई थी